अस्सलाम वालेकुम and welcome to my YouTube channel. आज मैं आपके साथ सेम की फली और आलू की सब्ज़ी की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। ये एक ड्राई सब्ज़ी होती है, टिफ़िन बॉक्स के लिए बहुत ही अच्छा ऑप्शन होता है। आप इसे लंच बॉक्स में बना के अपने हस्बैंड को दे सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। और आलू की सब्ज़ी बनाने के लिए सबसे पहले हम कढ़ाई में दो बड़े चम्मच ऑयल गरम करेंगे। ऑयल मैंने यहाँ पे सरसों का यूज़ किया है तो सरसों के ऑयल को अच्छे से गर्म करना पड़ेगा। ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो गया है, फ्लेम को लो कर दिया है मैंने। अब इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच जीरा और साथ में डाल देंगे हम इसमें स्लाइस में कटी हुई प्याज, एक मीडियम साइज़ की। आप चाहें तो बारीक चॉप करके भी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे स्लाइस में काट करके ली है और इसके साथ ही हम इसमें डाल देंगे दो चुटकी के करीब हींग। प्याज को हमें हल्का सा फ्राई करना है, बहुत ज़्यादा फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है। हल्का सा गुलाबी कलर इसमें आ जाए, ट्रांसपेरेंसी हो जाए, बस इतना ही हम इसे फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे प्याज को हमने एक से दो मिनट के लिए फ्राई करना है। प्याज को हल्का सा फ्राई करने के बाद हम इसमें डालेंगे बारीक चॉप करके लहसुन। आप चाहें तो लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे दो कलियाँ लहसुन की चॉप करके डाल दी हैं और इसको भी हम एक से दो मिनट के लिए भून लेंगे। तो यहाँ पे हमने लहसुन को भी भून लिया है। अब इसमें हम टमाटर ऐड करेंगे। एक बड़े साइज़ का टमाटर लेना है और एक हरी मिर्च मैंने काट के ऐड कर दी है। एक बड़े साइज़ का टमाटर रफली चॉप करके और एक हरी मिर्च को तीन हिस्सों में काट करके मैंने यहाँ पे डाल दिया है। अब इसमें थोड़े मसाले ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पे हम ऐड करेंगे एक छोटी चम्मच नमक, या आप अपने टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड कर लें। इसके बाद एक छोटी चम्मच हम इसमें लाल मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे। आप अपने टेस्ट के हिसाब से ही तीखापन भी रख सकते हैं। इसके अलावा हम यहाँ पे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डाल रहे हैं, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर इसमें डाल रहे हैं। मसालों को एक बार अच्छी तरह से मिला देंगे और एक से दो मिनट के लिए हमें इसे भूनना है। तो हम पहले इसको इसी तरह से भून लेते हैं एक मिनट के लिए और उसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी। दो बड़े चम्मच के करीब हम इसमें पानी डाल देंगे। इससे टमाटर भी जल्दी सॉफ्ट होंगे और हमारा मसाला भी इवनली भुन के तैयार हो जाएगा। तो अब इसे दो तीन मिनट के लिए हम ढक के पकाएंगे। दो से तीन मिनट मैंने इसे ढक के पका लिया है। मसाला हमारा बिल्कुल भुन चुका है, टमाटर सॉफ्ट हो चुके हैं। ये देखिए, बिल्कुल इसी तरह का हमें मसाला चाहिए इसमें। तो अब इसमें हम डालेंगे सेम की फली और आलू। तो सेम की फली जो है दिखने में कैसी होती है मैं एक बार आपको दिखा दे। तो यहाँ पे मैंने एक सेम की फली ली है। इसको हम दोनों साइड से इसके ये जो तार जैसा निकलता है इसको हम निकाल देंगे। दोनों साइड से निकालना है। उसके बाद आप चाहे तो चाकू से कट कर लें या फिर हाथ से भी आप इसे तोड़ करके इस तरह से तैयार कर सकते हैं।
ये देखिए, इस तरह से हम इसके टुकड़े कर लेंगे। इसी तरह से मैंने सारी बीन्स को काट लिया है। सेम की फली को मैंने काट करके तैयार किया है। सेम की फली को पहले दो तीन पानी में अच्छी तरह से वॉश करें, उसके बाद आप काट के तैयार करें। इसके साथ ही हम इसमें आलू डालेंगे। मैंने दो बड़े साइज़ के आलू लिए हैं, इसको मैंने काट करके पानी में डाल के रखा था, जिससे ये काले ना पड़े। इसे भी ऐड कर देंगे। आलू और बीन्स को हम अच्छी तरह से मसालों के साथ मिक्स कर देंगे। अच्छी तरह से मसाले जो है आलू और बीन्स के ऊपर कोट हो जाएं। आलू और बीन्स को अच्छी तरह से हमने मिक्स कर लिया है। अब हम इसे ढक के पकाएंगे तकरीबन पाँच से छः मिनट के लिए, जब तक ये आलू बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाते। जो फली है उसको पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, लेकिन आलू को पकने में टाइम लगता है। तो पाँच से छः मिनट के लिए हम इसे ढक के पका लेंगे। तो यहाँ पे देखिए सब्ज़ी को मैंने ढक के पकाया है पाँच से छः मिनट, और बीच बीच में मैंने इसको देखा भी है, चलाती भी रही हूँ क्योंकि ये नीचे से लग सकती है। और फ्लेम को आपको लो मीडियम करके रखना है। लो मीडियम फ्लेम पे इसे पाँच से छः मिनट आपको पकाना है। आलू हमारे बिल्कुल सॉफ्ट हो गए हैं, सब्ज़ी हमारी बिल्कुल बन के तैयार हो गई है। लास्ट में हम इसमें डाल लेते हैं बारीक कटा हुआ हरा धनिया, थोड़ा सा इसमें डालेंगे हम गरम मसाला पाउडर। बस सब्ज़ी हमारी रेडी है। मिक्स करके हम इसे ढक के रख देंगे चार पाँच मिनट के लिए। उसके बाद आप इसे डिश आउट कर सकते हैं। आप इस सब्ज़ी की रेसिपी को ब्रेकफास्ट में बना सकते हैं, पराठे के साथ बहुत अच्छी लगती है। आप इसे टिफ़िन बॉक्स में दे सकते हैं, बहुत ही हेल्दी सब्ज़ी होती है। आप इस सब्ज़ी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। चैनल पे पहली बार आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। And thanks for watching this video.